CBSE Worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 maths का चैप्टर 5, जिसका नाम है Understanding Elementary Shapes, उसकी exercise 5.1 डिस्कस करेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है, what is the disadvantage in comparing line segments by mere observation. यानी आपको बताना है क्या डिसएडवांटेज है, क्या नुकसान होगा अगर हम कंपेयर करें line segment को सिर्फ ऑब्जर्व कर, यानी सिर्फ देख के अगर हमको कंपेयर करना हो तो क्या नुकसान होगा। तो जैसे मैं दो line segment बना देता हूँ, एक ये बना दिया मैंने और एक ये बना दिया। अब मैं आपसे पूछूं कि बताओ ये दोनों जो line segment है, क्या ये दोनों एक बराबर हैं या छोटे बड़े हैं, तो कौन छोटा है कौन बड़ा है। तो जस्ट आप देख के आइडिया नहीं लगा सकते, क्योंकि ये दोनों जो line segment है वो देखने से लगभग लगभग बराबर लग रहे हैं। हो सकता है कि इसको हम जब एग्जैक्टली मेज़र करें तो कोई एक छोटा और कोई एक बड़ा निकल आए, या हो सकता है दोनों एक बराबर हो। तो सिर्फ देख के हम ये नहीं पता कर सकते कि कौन छोटा है कौन बड़ा है या दोनों बराबर हैं। अगर उनकी लेंथ में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है तो नहीं आइडिया लगा सकते। दूसरा, अगर मान लो हम एक line segment ये बना देते हैं और दूसरा ये बना देते हैं, तो इन दोनों को देख के तो आप कह सकते हो कि हाँ ये वाला जो है वो छोटा है, ये बड़ा है। लेकिन यहाँ पर भी आप नहीं बता सकते कि हाँ ये नीचे वाला कितना छोटा है, एग्जैक्टली इनमें कितना के डिफरेंस है। तो अगर दोनों line segment देखने से छोटी बड़ी लग भी रही हैं तो भी हम एग्जैक्टली नहीं बता सकते कि कितनी छोटी और कितनी बड़ी है। इसी को आप वर्ड्स में ऐसे लिखोगे, the disadvantage in comparing line segment by mere observation is that, ये तो आप क्वेश्चन से ही कॉपी कर लोगे, chances of error due to improper viewing are more. Error की यानी गलती होने की चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारी जो व्यूइंग है वो प्रॉपर नहीं है, सही तरीके से हम नहीं देख पाएंगे, छोटे बड़े का अंदाज़ा नहीं लग पाएगा, कितना छोटा कितना बड़ा ये नहीं पता चल पाएगा, तो इससे एरर आ जाएगा, गड़बड़ी आ जाएगी उसमें। तो ये फर्स्ट का आंसर हो गया।
मैथ्स की और वीडियोस देखनी है तो वीडियो के नीचे आपको मोर लिखा होगा, वहां क्लिक करोगे, एक बार और मोर पे क्लिक करना है तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो।
Question number 2, why is it better to use a divider than a ruler while measuring the length of a line segment? तो इसमें आपको ये बताना है कि अगर आपके पास मान लो एक line segment है, उसको मेजर करना है कि वो कितना बड़ा है, तो बेटर ये है कि आप divider को यूज़ करो, ना कि ruler का। जनरली हम ruler से स्केल से ही मेजर कर लेते हैं, तो यहाँ कह रहा है कि divider से यूज़ करना ज़्यादा बेहतर है। ऐसा क्यों? जैसे मान लो हमने एक लाइन खींची, इस तरह से स्केल से लाइन खींची। अब हमको ये मेज़र करना है कि ये जो लाइन है वो कितनी बड़ी है। अब अगर इस लाइन की लेंथ को हम स्केल से मेजर करेंगे तो कैसे होगा? देखो कि जो जीरो वाली लाइन है उसको ले जाके हमको सेट करना होगा, जो लेफ्ट साइड वाला जहाँ जो एंड है लाइन का वहां पर ऐसे सेट करना होगा, और दूसरा वाला जहां पर आ रहा है वो आपकी लेंथ मिल जाएगी। जैसे यहाँ देखने से लग रहा है कि 6 सेंटीमीटर है, लेकिन स्केल से मेजर करने में थोड़ा सा एरर आ जाता है, क्योंकि स्केल में जो मार्किंग की जाती है वो पीछे की तरफ होती है। यहाँ पर इस साइड इसकी मार्किंग होती है और हम देखते हैं इसके ऊपर की तरफ से है। तो फिजिक्स में एक फिनोमेना होता है जिसे हम कहते हैं रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन की वजह से कोई चीज़ जहाँ पर होती है वहां ना होके कहीं और दिख रही होती है। जैसे आप एक बकेट लो, बाल्टी लो, उसके अंदर एक कॉइन डाल दो, खाली बाल्टी है उसके अंदर कॉइन डालोगे, फिर उसके बाद पानी इसमें भरो, तो पानी ऐसे भरोगे तो आपको ऐसे लगेगा कि कॉइन ऊपर की तरफ आ रहा है। जब पानी पूरा भर जाएगा तो कॉइन आपको ऊपर की तरफ उठा हुआ लगेगा, यानी खाली बाल्टी की जो गहराई है पानी भरने के बाद उसकी गहराई आपको कम लगने लगती है। तो ऐसा ही यहाँ पर भी होता है, इसलिए आपको बहुत सही से देखना होता है कि बिल्कुल ठीक ऊपर से आप देखो तभी आपको वैल्यू मिलेगी। अगर लेफ्ट या राइट की तरफ से देखोगे तो आपको वैल्यू थोड़ी सी चेंज नजर आएगी, इसीलिए हम divider का यूज करते हैं। तो डिवाइडर्स कैसे मेजर करेंगे? ये हमारा divider है, इसके एक पिन को हम इस वाले पॉइंट पे रखेंगे और दूसरे को इस पे सेट करेंगे। इस तरह से देखो, ये वाली पिन को हमने इधर सेट कर लिया और दूसरे वाले को हम दूसरे एंड पे ऐसे रख लेंगे। अब इसको स्केल में देख लो ये कितना आ रहा है। इस तरह से ऐसे रखेंगे तो यहाँ से हमको देखने को मिलेगा कि सिक्स सेंटीमीटर आ रहा है। बहुत थोड़ा सा डिफरेंस आता है। इसको कम करने के लिए हम लाइन की लेंथ को मेजर करने के लिए स्केल का यूज ना करके divider का यूज करते हैं।
तो आप समझ गए, जब ruler से मेजर करते हैं तो थोड़ा सा एरर आ जाता है, बहुत थोड़ा सा। उससे भी बचने के लिए हम divider का यूज़ करते हैं कि divider यूज़ कर लेंगे तो वो जो छोटा सा एरर आ रहा है वो भी नहीं आएगा। तो इसका आंसर हमको ऐसे लिखना है, It is better to use a divider than a ruler while measuring the length of a line segment because, ऐसा क्यों? In that case, यानी उस केस में जब हम divider यूज करेंगे, accurate measurement will be possible, यानी बिल्कुल एक्यूरेट हम मेजर कर पाएंगे, एग्जैक्टली कितना है वो हम मेजर कर पाएंगे, इसीलिए divider का यूज करते हैं। तो सेकंड वाला आंसर हो गया। Question number 3, draw any line segment say AB. Take any point C lying in between A and B. Measure the length of AB, BC and AC. Is AB equals AC plus CB?
तो ये हमने एक line segment बना दिया, इस पॉइंट को हमने ए नाम दे दिया और ये वाला जो पॉइंट है इसका बी नाम दे दिया। तो ये AB line segment हमारा बन गया। अब ए और बी के बीच में कहीं पर भी आपको एक सी पॉइंट मार्क कर लेना है, चाहे यहाँ मार्क कर लो, यहाँ, यहाँ, इसी के बीच ही में आना चाहिए, बिल्कुल बीच नहीं कह रहा है बल्कि इसके बीच में कहीं पर भी। तो चलिए मैं यहाँ पर एक पॉइंट मार्क कर लेता हूँ, इसका नाम हमने सी दे दिया। अब ए बी की लेंथ आपको मेजर करनी है, जीरो वाली लाइन पे ए रख दिया तो बी किस पे आ रहा है, सिक्स पे आ रहा है, तो ए बी की लेंथ हमारी सिक्स सेंटीमीटर आ गई। इसी तरह बी सी की मेजर करना, बी सी कह लो या सी बी कह लो, बात एक ही है। तो सी बी अगर हम मेजर करेंगे तो सी वाले पे जीरो लाइन रखेंगे, देखो बी कहाँ पे आ रहा है, ये टू वाली जो लाइन आ रही है इस पे आ रहा है, यानी ये टू सेंटीमीटर है। ए सी कितना आ रहा है, जीरो वाली लाइन ए पे रखेंगे तो सी देखो फोर वाली लाइन पे आ रहा है, यानी ए सी आपका फोर सेंटीमीटर है। तो हम लिखेंगे हेयर, यहाँ पर ए बी कितना है आपका six centimetre, B C two centimetre और ए सी फोर सेंटीमीटर। नेक्स्ट लाइन में लिखोगे A B equal B C plus A C. तो ए बी हमारा सिक्स हो गया, बी सी हमारा टू हो गया और ए सी हमारा फोर हो गया। तो ये इस तरह से हो गया। तो हमसे क्या पूछा था, is A B equal A C plus C B, तो आप लिखोगे yes A B equal A C plus C B. तो ये हो गया इसका आंसर। इस तरह से आपको लिख के दिखाना है।
अब इसमें देखो आपको एक नोट पॉइंट लिखा है कि अगर ए बी सी ये कोई तीन पॉइंट है किसी एक लाइन पे, एक लाइन है उस पर ये तीन पॉइंट है, इस तरह से कि A C plus C B equals A B, then we can be sure that C lies between A and B. तो अगर ऐसा है कि ए बी सी एक लाइन पे कोई पॉइंट है, A C plus C B equals A B है, तो ये बात पक्की होगी कि जो सी है वो ए और बी के बीच में आएगा, यानी जो चीज़ ऊपर हमने देखी उसी का ठीक उल्टा है। यानी ऐसे लाइन है, यहाँ पर हमारा ए है और ये बी है और ये सी है। तो अगर A C plus C B A B के बराबर है तो देखो ए सी हमारा ये है, सी बी ये है, ये पूरा मिला के हमारा ए बी बनना है। तो ऐसी बात है, देखो सी बीच में आ रहा है कि नहीं, यही बात आपको समझाई जा रही है। Question number 4, if A B C are 3 points on a line such that A B equals 5 centimetre, B C equal 3 centimetre and A C equal 8 centimetre. तो चलिए इसको हम ड्रॉ कर लेते हैं। तो स्केल से आपको मेज़र करके ए बी ड्रॉ कर लेना है जो कि 5 सेंटीमीटर होगा। ये हमारा ए हो गया, ये बी हो गया, ये आपका 5 सेंटीमीटर है। अब बी सी ड्रॉ करना है तो यहाँ तक तो बी था, आगे इस तरह से हम ड्रॉ कर लेंगे तो ये आपका सी हो गया। तो बी से सी कितना है, 3 सेंटीमीटर, और ए सी आपका 8 सेंटीमीटर है, तो होगा ही भाई ए से बी आपका 5 सेंटीमीटर है और बी से सी आपका 3 सेंटीमीटर है, तो ए से सी पूरा कितना होगा, 5 प्लस 3 8 सेंटीमीटर। तो पूछ ये रहा है which one of them lies between the other two, तो कौन सा पॉइंट होगा जो बाकी दो पॉइंट के बीच में आ रहा होगा। तो बीच में कौन सा आ रहा है, बी आ रहा है, यानी ए और सी इन दोनों पॉइंट के बीच में यानी बिटवीन में कौन आ रहा है, बी आ रहा है। तो यही आंसर हो गया। तो सबसे पहले तो आप इस तरह से ड्रॉ कर दोगे और इस तरह से ड्रॉ करने के बाद आप लिखोगे B lies between A and C, बस इतना आपको लिखना है और आपका ये आंसर हो गया। Question number 5, verify whether D is the mid point of line segment A G. तो राइट साइड में देखो एक नंबर लाइन बनी है, आपको यहाँ से ये वेरीफाई करना है कि जो डी है वो जो line segment ए जी है उसका मिड पॉइंट यानी बिल्कुल बीचों बीच में आ रहा है। तो देखो यहाँ जो मार्किंग की गई है वो वन वन यूनिट पे की गई है, 0 उसके बाद 1 फिर 2 3 इस तरह से चलते हुए जा रहा है। यानी ए और बी के बीच की अगर हम दूरी देखें तो ये 1 यूनिट होगी, फिर बी से सी ये भी 1 यूनिट, सी से डी 1 यूनिट, इस तरह से टोटल ए से डी देखेंगे तो हमको 3 यूनिट्स का डिफरेंस दिखेगा। इसी तरीके से अगर डी से ई, ई से एफ, एफ से जी देखेंगे तो यहाँ भी आपको 3 यूनिट्स दिखेगा, ये आपका 3 यूनिट्स हो गया। तो देखो डी बीच में आ रहा है कि नहीं, मिड पॉइंट के लिए कंडीशन क्या होती है कि दोनों एंड से वो बराबर की दूरी पे हो, यानी ए से भी वो 3 यूनिट दूर है, जी से भी वो 3 यूनिट की दूर है। तो अगर ऐसा होता है तो वो पॉइंट आपका मिड पॉइंट होता है। तो समझ तो गए, कैसे लिख के दिखाएंगे, चलिए वो देखते हैं। इसके आंसर में आप लिखोगे A D equals D G, A D D G के बराबर है जो कि कितना है, 3 यूनिट्स है। That is why D is the mid point of line segment A G, hence verified. और इस तरह से ही वेरीफाई हो गया। तो फिफ्थ वाले का आंसर हो गया।
Question number six, if B is the mid point of line segment A C. तो चलिए पहले हम line segment AC बना लेते हैं। ये हमारा ए पॉइंट हो गया और ये सी पॉइंट हो गया, तो line segment AC बन गया। कह रहा है कि बी मिड पॉइंट है, यानी बी बीचों बीच में आएगा बिल्कुल, तो यहाँ पर आपका बी आएगा। And C is the mid point of line segment B D. एक line segment आपका बी डी है, यानी बी वाले पॉइंट से ड्रॉ करते हुए ऐसे आगे की तरफ हम जाएंगे तो यहाँ पर हमको डी मिल जाएगा। तो अगर इस बी डी वाले line segment की बात करें तो सी इस बी डी वाले line segment का मिड पॉइंट है, यानी बीचों बीच में आएगा बी डी वाली line segment के। Where A B C D lies on a straight line, तो देख सकते हो ए बी सी डी चारों जो पॉइंट है वो एक स्ट्रेट लाइन पे है। से why A B equal C D. अब आपको ये बताना है कि ऐसा क्यों है कि जो line segment AB है वो सी डी के बराबर है। तो मिड पॉइंट का मतलब क्या होता है कि जैसे line segment AC का मिड पॉइंट बी है तो ए से बी की जो दूरी है बराबर होगी बी से सी की दूरी, यानी A B equals B C होगा। तो हम ऐसे लिख सकते हैं A B equals B C. दूसरा जो line segment बी डी है, सी उसका मिड पॉइंट है। मिड पॉइंट का मतलब क्या है कि जो मिड पॉइंट होता है उसकी दोनों एंड, जो line segment है उसके दोनों एंड से जो दूरी है वो बराबर होती है। तो सी से अगर बी की दूरी देखें बराबर होगी सी से डी की जो दूरी है, यानी सी बी या बी सी कह सकते हो, सी डी के बराबर है। यहाँ लिखोगे and B C equals C D. तो ए बी बराबर है बी सी के और बी सी बराबर सी डी के है, तो बी सी यहाँ बी सी यहाँ, यानी ये तीनों आपस में बराबर होंगे। तो आप लिखोगे therefore A B equal B C equal C D. तो ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी आ गया, यानी ए बी और सी डी आपस में बराबर हो ही गए। जब तीनों आपस में बराबर है तो कोई दो भी बराबर होगा। ए बी बी सी को देख लो, बी सी सी डी को देख लो, ए बी सी डी को देख लो, बराबर होंगे। तो क्यों ए बी सी डी के बराबर है ये आप समझ गए। तो लास्ट लाइन लिखोगे दैट्स वाई या दैट इज वाई लिख सकते हो, A B equal C D. इस तरह से आपको ड्रॉ करके और ये पूरा लिख के इस तरह दिखाना है। तो ये हो गया आपका आंसर सिक्स का। Question number seven, draw five triangles and measure their sides. तो पांच ट्रायंगल आपको बनाने हैं, उनके साइड आप मेजर कर लो, यानी स्केल से मेजर कर लेना कितने बड़े हैं, कितने सेंटीमीटर्स आ रहे हैं। चेक इन ईच केस, तो हर एक केस में, यानी पांच ट्रायंगल बनाओगे पांचों में आपको क्या करना है, ये चेक करना है if the sum of the length of any two sides. Triangle में तीन साइड होते हैं, कोई दो साइड उठा लो, उनका सम कर लो, उनको ऐड कर लो। ऐड करने के बाद ये चेक करो is always less than third side, यानी कोई दो साइड आपने लिया, जैसे A B plus B C, ये दो साइड आपने लिया, इनका सम करके आप चेक करो कि क्या इनका जो सम है वो कम आ रहा है जो तीसरी साइड है, यानी तीसरी साइड आपकी ए सी हो जाएगी। कोई ट्रायंगल ऐसा रफ से हम बना दें, ये ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, तो A B plus B C ये अगर हमने कर लिया तो क्या ये तीसरी साइड जो बची हमारी ए सी, इनका सम इससे कम आ रहा है, ये चेक करना है आपको। तो चलिए एक एक करके हम ट्रायंगल बनाएंगे, फिर उसका चेक कर लेंगे, फिर पांचों केस में जो चीज़ हमको समझ में आएगी उसके हिसाब से हम फाइनल आंसर लिखेंगे।
तो ये मैंने एक ट्रायंगल बना लिया। अब इसका नाम दे देता हूँ, जैसे ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी। इसके साइड्स की लेंथ को मेज़र करना है, तो चलिए मेज़र करते हैं। तो ए बी को मेज़र कर लेते हैं। यहाँ ए वाले पॉइंट पे ज़ीरो वाली लाइन को रखेंगे तो बी वाला पॉइंट आप देखोगे यहाँ तक थ्री है, थ्री के बाद जो छोटी लाइन है तो ये फर्स्ट लाइन और ये सेकेंड लाइन, यानी थ्री के बाद दूसरी छोटी लाइन तक आ रहा है। तो ये जो नंबर लिखे हैं वन टू थ्री सेंटीमीटर के हैं, छोटी छोटी लाइन आपकी वो मिलीमीटर्स की है, तो वो पॉइंट के बाद आएगा, यानी थ्री तो पूरा पूरा और फिर उसके बाद दो छोटी लाइन और, यानी दूसरी वाली लाइन तक, तो थ्री पॉइंट टू, तो ए बी आपका थ्री पॉइंट टू सेंटीमीटर हो गया। बी सी की बात कर लें तो देखो सी कहाँ तक आ रहा है, ये फोर वाली लाइन है यानी फोर सेंटीमीटर, उसके बाद छोटी छोटी लाइन देखेंगे तो ये चौथी वाली लाइन तक यानी फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर, तो ये फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर हो गया। इसी तरह ए सी देख लेते हैं तो सी देखो कहाँ आ रहा है, फोर के बाद ये एक छोटी वाली लाइन तक, यानी ये फोर पॉइंट वन सेंटीमीटर हो गया। तो हमने एक ट्रायंगल बना लिया, उसकी चारों साइड हमने मेजर कर ली। अब आगे क्या करना है, कोई से दो साइड ले लो और उसकी लेंथ का सम कर लो, ऐड कर लो, और सम करने के बाद देखो कि वो जो सम है वो तीसरे साइड से छोटा है या बड़ा है। तो कोई से दो साइड ले लो, जैसे मैं ए बी और बी सी ले लेता हूँ, तो A B plus B C क्या होगा, ए बी आपका थ्री पॉइंट टू है और बी सी आपका फोर पॉइंट फोर है। डेसिमल वाले नंबर का सम करना आप जानते होंगे, जैसे मैं यहाँ रफ में करके दिखाऊं थ्री पॉइंट टू और फोर पॉइंट फोर, इसको आप सम करोगे तो डेसिमल वाला ऐसे जोड़ लो, टू और फोर आपका सिक्स हो गया, फिर डेसिमल थ्री और फोर आपका सेवन हो गया, तो सेवन पॉइंट सिक्स आएगा, तो ये आपका आ जाएगा सेवन पॉइंट सिक्स। तो ए बी और बी सी हमने ऐड कर लिया, बची कौन साइड, ए सी। ए सी आपका फोर पॉइंट वन सेंटीमीटर है। तो आपको चेक क्या करना है कि दो साइड का जो सम है वो क्या कम आ रहा है तीसरे वाले साइड से, तो दो साइड का सम हमारा सेवन पॉइंट सिक्स आ रहा है और तीसरा वाला फोर पॉइंट वन कम नहीं आ रहा बल्कि ज़्यादा आ रहा है। तो हमसे पूछा है कि क्या कम आ रहा है, तो हम कहेंगे नहीं, कम नहीं आ रहा है। तो आप ऐसे कह सकते हो कि A B plus B C is not less than A C, यानी इस तरह से लेस देन वाला सिंबल बनाओगे और उसके बाद ऐसे लाइन खींच दोगे, यानी कट कर दोगे।
तो आपने देख लिया, इस तरीके से आपको ट्रायंगल बनाकर ये चीज़ें लिखनी है। अब बाकी जो चार ट्रायंगल है वो मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं, तो मैं उसी में आपको समझा देता हूँ। तो इस ट्रायंगल में देखो, जैसे हम डी ई ले लेते हैं और ई एफ ले लेते हैं, इनका सम कर लेते हैं। D E plus E F equal क्या हो जाएगा, four point seven plus three point three. इसको साइड में ऐड कर सकते हो, सेवन प्लस थ्री आपका टेन आएगा, जीरो यहाँ one carry, four plus one five और थ्री एट, तो एट पॉइंट जीरो। डेसिमल के बाद अगर जीरो लगा और आगे कोई नंबर ना हो तो उसको हटा सकते हैं, यानी ये आ जाएगा एट सेंटीमीटर। अब बची तीसरी साइड कौन सी है, डी एफ। तो जो line segment डी एफ है हमारा वो कितना बड़ा है, सेवन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि डी ई प्लस ई एफ क्या है, नॉट लेस देन, तो ये लेस देन वाला फिर नॉट लगा देंगे, यानी लेस देन नहीं है, छोटा नहीं है, किससे, जो तीसरी साइड है डी एफ। फिर थर्ड ट्रायंगल में देखो जी एच ये एक साइड और एच आई ये दूसरी साइड, इसको ऐड कर लेते हैं। G H plus H I equals four point five plus three point nine, तो आपका आ जाएगा एट पॉइंट फोर। और तीसरी वाली साइड कौन सी हो गई, जी आई हो गई। जी आई आपका सिक्स सेंटीमीटर है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं G H plus H I जो कि एट पॉइंट फोर है, तो ये ज़्यादा है, कम नहीं है, जी आई से कम नहीं है, तो not less than G I. फिर फोर्थ वाला ट्रायंगल हम देख लेते हैं। इस तरह से आपको ड्रॉ करना है, आप अपने हिसाब से कोई वैल्यू ड्रॉ कर सकते हो, नहीं तो जो मैंने यहाँ पर लिखा है उसी हिसाब से आपको ड्रॉ कर लेना है। तो के एल और एल जे इसको ऐड कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा सिक्स पॉइंट सेवन। और तीसरी साइड हमारी कौन सी हो गई, के जे हो गई। के जे फाइव पॉइंट नाइन सेंटीमीटर है, तो के एल प्लस एल जे क्या है, not less than K J, क्योंकि वो सिक्स पॉइंट सेवन है, कम नहीं है बल्कि ज़्यादा है। फिर लास्ट वाले ट्रायंगल में एम ओ और एम एन को ऐड कर लेते हैं। कोई दो साइड आप ले सकते हो, ज़रूरी नहीं कि जो मैं यहाँ ले रहा हूँ वही ले सकते हो। तो इसका सम आपका सिक्स पॉइंट वन आएगा। तीसरी साइड हमारी कौन सी बच गई, एन ओ बच गई। एन ओ हमारा फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर हो गया। तो यहाँ से कह सकते हैं M O plus M N is not less than N O. तो एक ट्रायंगल मैंने वहाँ पेपर बना के आपको दिखा दिया था, बाकी ये चार ट्रायंगल जो कि मैंने ऑलरेडी बनाए थे और इसका भी मैंने लिख के दिखा दिया कि कैसे आपको करना है। तो पांचों ट्रायंगल को जो हमने स्टडी किया तो हमने देखा कि पांच के पांचों में ऐसा नहीं हो रहा है कि दो साइड का हम सम करें और वो तीसरी वाली साइड से कम आ रहा हो, हमेशा वो बड़ा ही आ रहा है। यानी कभी ये दोनों साइड, कोई भी दो साइड ले लें, उसका सम तीसरी साइड से छोटा नहीं हो सकता। यही बात आपको समझ में आई, क्योंकि अगर होता तो किसी एक ट्रायंगल में आ जाता। पांच ट्रायंगल लिए, पांचों को स्टडी किया, पांचों में नहीं आ रहा है। तो फाइनल आप आंसर लिखोगे इतना, यानी सब ड्रॉ करने के बाद और हर ट्रायंगल का लिखने के बाद, the sum of length of any two side of a triangle, एक ट्रायंगल की कोई सी दो साइड ले लिया, उसकी लेंथ का हमने सम कर लिया, can never be less than, कभी वो कम नहीं हो सकती than the length of third side, तीसरी साइड की लेंथ से वो कभी कम नहीं हो सकती। तो ये हो गया इसका आंसर, इस तरह से आपको लिखना है। तो यहाँ आके ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया और इसी के साथ पूरी एक्सरसाइज भी हमारी कंप्लीट हो गई। आपको एक्सरसाइज या ट्राई this के क्वेश्चन के सोल्यूशन देखने हैं तो मेरी वेबसाइट है W W dot e study वाला डॉट कॉम, वहाँ विजिट करके देख सकते हो।
और भी ट्राइदीज या एक्सरसाइज के क्वेश्चन के सोल्यूशन की वीडियो देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, पहले वीडियो को लाइक कर लो, उधर लाइक का बटन है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके बगल में एक बेल का आइकन है, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना है। इससे नई वीडियो आते ही आपको मैसेज आ जाएगा। वीडियो के नीचे देखोगे राइट साइड कॉर्नर में एक डाउन एरो का सिंबल बना होगा, वहां आपको क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ देख सकते हो class six maths chapter wise playlist, तो यहाँ पर चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट है, जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है उसके सामने वाले ब्लू कलर पे लिंक करोगे तो वो प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। Okay, thank you.